जिंदगी में आप सीखना चाहते हैं उन तीन लोगों से जो आपको कहते हैं कि देखिए मैंने बहुत पढ़ाई की है, पहला। दूसरा वो यार मैंने बहुत काम किया है ज़िंदगी में, और तीसरा वो जो कहते हैं कि मैंने दुनिया देखी है, राइट। अब इन तीन लोगों से आपने सीख लिया तो ज़िंदगी सफल है। लेकिन अगर आपको कोई एक ऐसा मार्केट गुरु मिले, एक ऐसा एक्सपर्ट मिले जिसने कहा कि ये तीनों ही चीज़ें उन्होंने की हो, तो फिर कहना ही क्या। तो आज इक्विटी गुरुकुल में हम आपको मार्केट के एक ऐसे गुरु से मिलवा रहे हैं जिन्होंने न सिर्फ जमकर पढ़ाई की है, न जमकर काम किया है, बल्कि उन्होंने पूरी दुनिया भी देखी है और ख़ास तौर से stock market की दुनिया को बहुत नज़दीकी से देखा है। जी हाँ, हमारे साथ कार्यक्रम में शामिल हो रहे हैं सुनील सिंघानिया साहब, जो कि एबेकस एसेट मैनेजर्स के फाउंडर हैं। सुनील जी, बहुत बहुत शुक्रिया और इक्विटी गुरुकुल में आपका बहुत बहुत स्वागत है।
धन्यवाद, प्लेजर।
कुछ नहीं इस शो में, सिर्फ आपने जो 30 साल में मार्केट में सीखा है वो हम आपसे 30 मिनट में सीखने की कोशिश कर रहे हैं।
बहुत ही आसान है।
<laughs> बहुत आसान है। क्या सीखा है मार्केट में 30 साल में? अगर मैं आपसे पूछूं कि ऐसी क्या बड़ी लर्निंग, ऐसा क्या सीख बड़ी रही है मार्केट में?
दोस्तों, यदि आप लोग बाजार में ट्रेडिंग या निवेश करते हैं और अभी भी ब्रोकरेज के नाम पर अपनी हजारों रुपए बर्बाद कर रहे हैं तो अब बदलिए और देश के सबसे अच्छे, बड़े और सबसे भरोसेमंद ब्रोकर जीरोधा के साथ जुड़िए, जहां पर आपका ब्रोकरेज कुछ भी नहीं लगेगा। ब्रोकरेज लगेगा तो सिर्फ इंट्राडे ट्रेड में, वह भी सिर्फ बीस रुपये। तो दोस्तों, अकाउंट ओपनिंग की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और लिंक पर क्लिक करके जीरोधा में अपना अकाउंट ओपन कराइए।
तो सबसे पहले तो ये सीखा है कि आप 30 साल मार्केट में गुजारो, 20 साल गुजारो, 10 साल गुजारो, फिर भी आप सीखते ही रहते हो।
बिल्कुल।
तो every day is a new learning, I think वो है। दूसरा है कि मार्केट सुप्रीम है, यहाँ कोई भी ये नहीं कह सकता है कि मैंने इसको पूरी तरह से सीख लिया है और हाँ मैं मास्टर हो गया हूँ।
हम्म, मास्टर हो गया हूँ,
तो हरदम कुछ ना कुछ तो ऐसा कर ही देगा जिससे आप फिर से ज़मीन पे आ जाओगे, फिर वही हम्बल शुरू शुरुआत होगी।
<laughs> शुरुआत करो।
और तीसरा ये मैंने सीखा है कि मार्केट में जो ऑप्टिमिस्टिक रहता है ना, पैसा उसी का बनता है।
हाँ,
जो बहुत पेसिमिस्ट रहता है, जो सोचता है दुनिया के बारे में इधर के ऐसा हो जाएगा वैसा हो जाएगा, उसका कब पैसा नहीं बनता है। वो सिर्फ वो एक अपॉर्चुनिटी ढूंढते रहता है, लेकिन वो कभी आती ही नहीं है।
ऑफ एंड ऑन मैंने आपके साथ सैकड़ों इंटरव्यू कर लिए, लेकिन आपके इंटरव्यूज में से दो बातें मुझे बहुत अच्छे से याद है और वो मैं आज गुरुकुल में चाहता हूँ हमारे दर्शक भी सीखें। पहली बात तो ये है कि मार्केट में क्या लेना है इससे ज़्यादा ज़रूरी है कि क्या नहीं लेना है। और दूसरी बात जो आपने कही वो ये है कि अगर हर चीज़ का इंतज़ार करोगे, ये भी सही हो जाए, वो भी सही हो जाए, वो भी सही हो जाए, तो आपको इंडेक्स 1 लाख का दिखेगा, राइट। तो इन दोनों चीज़ों को हमारे दर्शकों को विस्तार से बताएं।
नहीं तो अभी यार अगर बाजार देखिए अपने, तो बहुत बार क्या होता है ना, हम सपोज पांच स्टॉक लेते हैं, और पाँच में से अगर दो बहुत अच्छे निकले लेकिन तीन बहुत ख़राब निकले तो हिसाब बराबर हो गया।
राइट।
उससे अच्छा अगर आपका एक बहुत अच्छा निकला और चार मॉडरेट निकले तो भी आपकी रिटर्न बहुत ज़्यादा सुप्रीम होगी।
हम्म।
क्योंकि क्या होता है, जो लॉस मेकिंग जो पोर्टफोलियो में आ जाता है उसके ऊपर ध्यान भी ज़्यादा जाता है, वो बिकता भी नहीं है और उसमें लॉस बढ़ते जाता है।
हम्म। राइट।
तो आई थिंक अगर आप सपोज हज़ार कंपनियां हैं जो एक्टिवली ट्रेडेड है, उसमें आप ये नक्की कर दो कि भाई ये 600-700 तो मुझे देखनी नहीं है, हटा दो, तो आप सोचिए लाइफ कितनी ईजी हो गई।
हाँ, अच्छा ये हटा दो, हाँ। हाँ।
और उसके बाद में you can work a lot, और जो रिटर्न है ना आपका पोर्टफोलियो में, if most of the stocks give moderate return और एक या दो एकदम सुपरस्टार निकले तो you would be the best performing fund. बहुत टफ है ये करना, but I think that is definitely
हम्म। क्योंकि कई बार जिन कंपनियों को आप हटाते हैं कि ये मैं देखूंगा नहीं, वही कमाई ज़्यादा होने लगती है या वही स्टॉक ज़्यादा भागने भी लगते हैं।
ऐसा नहीं है। सो सी, मैं नहीं देखूंगा, दैट इज सेपरेट. तो हम भी यहाँ क्या करते हैं, एक एक्टिव पोर्टफोलियो एक पैसिव पोर्टफोलियो है।
अच्छा।
तो एक्टिव ट्रैकिंग जो एकदम एक्टिवली ट्रैक करते हैं, पैसिव में ऐसा नहीं है कि उसको देखना ही बंद कर दिया, बट वो पैसिव है कि इसमें से हो सकता है कि दो चार दस कंपनियां का कुछ फंडामेंटल चेंज हो रहा है, कुछ आउटलुक चेंज हो रहा है, कुछ मैनेजमेंट चेंज हो रहा है, there are lot of triggers जिससे वो एक्टिव कवरेज में आ जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
But when you make a portfolio, if you are able to avoid stocks जिसमें आपको बड़ा लॉस कभी हो सकता है, तो आप you are in very very sweet spot.
हम्म। लग सकता है। हाँ। आ- आमतौर पर लोग इंतज़ार करते हैं, इंतज़ार करते हैं सही समय का, सही भाव का, कि भाव से भी ज़्यादा ये कि मार्केट का मूड माहौल ठीक हो जाए, आ, ये प्रॉब्लम दूर हो जाए, ग्लोबल दूर हो जाए, लोकल दूर हो जाए, ऐसा हो जाए, वैसा हो जाए, और फिर मैं खरीदूंगा। तो क्या वो समय वाकई में आता है कि जब सब कुछ ठीक हो और बहुत सस्ता भी मिले?
नहीं तो मैं पहले बहुत बार कह चुका हूँ कि यू नो दुनिया में 202 देश हैं और हर देश में 200 फैक्टर हैं।
हम्म।
तो अगर आप चालीस हज़ार फैक्टर का इंतज़ार करोगे टिक मार्क होने का, तो आपको सेंसेक्स में भी पाँच लाख में लेना पड़ेगा।
हम्म।
तो ऐसा कभी हो ही नहीं सकता है कि सब फैक्टर्स आपके टिक हो।
हम्म।
एट द सेम टाइम आपको एक थोड़ा तो ट्रैक करना पड़ेगा।
हम्म।
आ, ऐसा नहीं है कि आप पूरा इग्नोर कर दो कि जब कोरोना वायरस है, ठीक है, it's a it's a issue, issue कितना बड़ा हो सकता है, कितनी जल्दी सेटल हो सकता है, दैट आप एस्टिमेट ही कर सकते हो पास्ट को देख के और ट्रैक करके।
हम्म।
तो ऐसा नहीं है कि आप उसको नज़रअंदाज कर दोगे, लेकिन उसके बेसिस पे, खाली एक फैक्टर के बेसिस पे अगर आपने मंदी का ध्यान बिठा लिया तो फिर आप मिस कर जाओगे।
हम्म।
तो आई थिंक जो तेजी मंदी आती है, it's a combination of factors. खाली एक फैक्टर के वजह से ना बड़ी तेजी आएगी ना बड़ी मंदी आएगी। ये तो बजट होता है, budget is an event, you know, एक खाली बजट के बेसिस पे अगर आपने शेयर ले लिया है, शेयर बेच दिए, तो हानिकारक होगा पोर्टफोलियो के लिए।
हम्म।
I think it's a combination of factors. और दूसरा क्या है, equity is about taking risk.
अगर आप रिस्क ही नहीं लेना चाहोगे तो आपको इक्विटी रिटर्न कैसे मिलेगा? फिर तो आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की जो सिक्योरिटी है छः सात छः परसेंट उससे खुश रहना चाहिए, बिकॉज थोड़ा बहुत तो आपको रिस्क लेना पड़ेगा, और वो risk is based on your assessment of the factors which are playing out and the fundamentals.
करेक्ट, राइट,
See ultimately अगर आपने इंडिया का देखा होगा लास्ट बीस पच्चीस साल में इतने फैक्टर्स इम्पैक्ट किए हैं, नेगेटिव की बात कर रहा हूँ मैं, और नेगेटिव हम ज़्यादा बात करते हैं, पॉजिटिव की तो बात ही नहीं करते हैं, बट फिर भी रिटर्न तो अच्छे बने हैं ना।
जी। सही है।
तो जो इक्विटी में उसी का पैसा बनेगा जो ऑप्टिमिस्टिक हो।
पॉजिटिव थिंकिंग बहुत ज़रूरी है।
पॉजिटिव थिंकिंग जरूरी है। ये जो सोचेगा ना कि कल आज से बेहतर होगा, वो इक्विटी में पैसा लगाएगा और उसका ही पैसा बनेगा।
हम्म।
जिसको लगेगा कि कल आज से खराब होगा, वो इक्विटी में पैसा लगाएगा ही नहीं, और वो पच्चीस साल से नहीं लगा रहा है और हम देख रहे हैं कि क्या हुआ है पच्चीस सालों में।
हम्म। हाँ, अगर यही लग रहा है कि देश दुनिया डूबने वाली है, बर्बाद होने वाले, तो फिर पैसा लगाना ही क्यों है।
पैसा लगाएगा,
बिल्कुल। और फिर तो शायद हो सकता है कि खर्चा कर दो, एफडी में भी सेफ रहे न रहे पता नहीं।
खर्चा ही कर दो,
लेकिन एक चीज़ है, चूँकि आपने पचहत्तर हज़ार करोड़ से ज़्यादा का इक्विटी पोर्टफोलियो कई सालों तक मैनेज किया है mutual funds का, अभी आपका खुद का पीएमएस बड़ा ज़बरदस्त जोरों से चल रहा है। अ, मैं थोड़ा आपकी जो फंड मैनेजमेंट की स्टाइल है वो चाहता हूँ कि दर्शकों को समझ में आए। आमतौर पर मैं भी और हमारे सारे दर्शक जो mutual funds में पैसा लगाते हैं या आप जैसे पीएमएस में पैसा लगाते हैं, ये उम्मीद करते हैं कि आप मार्केट से ज़्यादा थोड़ा रिटर्न उन्हें बना कर दें। तो ये थोड़ा ज़्यादा रिटर्न बनाना आपकी जिम्मेदारी भी है और आपकी परफॉर्मेंस भी, राइट? ये आप कैसे करते हैं?
सर्वाइवल भी है।
सर्वाइवल भी है।
<laughs> तो देखो, एक एक रहता है कि ऐसी कंपनियां खरीदें जो जो ओवरऑल बास्केट से ज़्यादा ग्रो हो और जिसमें प्रॉफिट ग्रोथ ज़्यादा हो, और प्रॉफिट ग्रोथ ज़्यादा होगी तो अल्टीमेटली रिटर्न भी ज़्यादा होगा।
बिल्कुल। हम्म।
एक थोड़ा सा बाई नेचर मैं थोड़ा कंजर्वेटिव हूँ, तो थोड़ा जब भी whenever even I look at growth, valuation पे मेरा ज़्यादा ज़्यादा रहता है, बिकॉज अल्टीमेटली जो सिखाया गया है वो सिखाया क्या गया क्या है और जो प्रैक्टिकल भी सीखा है कि आप इक्विटी में जब इन्वेस्ट कर रहे हो तो आप वो कंपनी में पार्टनर बन गए।
hmm. भी साथ में चाहिए। हम्म।
That is what equity investment is all about.
सही है।
तो अगर पूरी की पूरी कंपनी अगर आपको कोई बेचने को आए और इतनी वैल्यू है कि आपको उसमें पूरी कंपनी खरीदने में फ़ायदा लगे, तो ही तो आप इक्विटी इन्वेस्टमेंट करना चाहिए। लॉट ऑफ टाइम एक बोलते हैं ना, एक थोड़ा सा एक यूफोरिया हो जाता है, थोड़ा ओवर वैल्यूएशन हो जाता है, सेक्टर में कोई चाम है, कंपनी की ग्रोथ आ रही है, दो साल तीस चालीस टका ग्रोथ किया तो हम उसको एक्स्ट्रापोलेट कर देते हैं कि दस साल तक तीस चालीस परसेंट ग्रोथ कर सकती है, जो बहुत कम कंपनियां कर पाती है।
हम्म।
उसके बेसिस पे एक ओवर वैल्यूएशन का एक बोलते हैं ना एक यूफोरिया बन जाता है। आई थिंक वो अवॉइड करना लॉन्ग टर्म में हरदम फायदेमंद रहता है, बट नियर टर्म में हो सकता है कि you know वो शेयर चलते जाएं, because ultimately there is a greater fools theory also कि आपका पैसा तभी भी बन सकता है कि अगर आपसे और कोई दूसरा ऊंचे में खरीद खरीद के ले जाए।
हम्म। हम्म। राइट। हम्म।
तो मैं ये नहीं कहता हूँ कि people are और इन्वेस्टर्स are fools, but एक एक वैल्यूएशन को तो आपको मद्देनजर रखना ही पड़ता है और अल्टीमेटली लॉन्ग टर्म में वो फ़ायदा रहता ही है। जैसे अभी हमने नोट निकाली थी क्वालिटी पे कि क्वालिटी में हमको लगता है कि एक बबल है, तो आज कोई कंपनी अगर 80-90 पी पे ट्रेड हो रही है तो unless that company is growing at 30-40%, आप वो 90 पी या 80 पी जस्टिफाई नहीं कर सकते हो।
हम्म।
अगर कोई कंपनी 4% 5% वॉल्यूम ग्रोथ कर रही है तो कितना वो एफिशिएंसी से प्रॉफिट ग्रोथ करेगी।
हम्म।
अल्टीमेटली एक लेवल पे जाके उसका एफिशिएंसी बंद हो जाएगी और प्रॉफिट ग्रोथ भी वॉल्यूम ग्रोथ में ही रह जाएगी।
हम्म।
तो लॉन्ग टर्म में it will make lot of sense. तो I think एक जो है ना, staying calm in a volatile market, it is very important.
hmm. शांति से बैठे।
दूसरा दूसरा जो आपकी स्ट्रेंथ है, you should not deviate from that.
हम्म।
तो अगर आपकी स्ट्रेंथ है थोड़ा कंजर्वेटिवली काम करने की, थोड़ा ग्रोथ में भी वैल्यू देखने की, तो you should stick to that.
हम्म।
There are some investors जो मोमेंटम बहुत अच्छा खेलते हैं, they should stick to that. There are some investors जो है वो पर्टिकुलर स्टाइल के, भाई मैं तो खाली 50 पी के स्टॉक लूंगा, ठीक है, उनका भी दौर आता है, they should stick to that.
हम्म।
तो I think हम,
तो आपको अपने आप को पहचानना है कि आप ट्वेंटी ट्वेंटी प्लेयर है, वनडे प्लेयर है या टेस्ट मैच वाले हैं।
मैं तो बोलूँगा कि we are test match players and we are opportunistic investors.
hmm.
तो हम अगर वैल्यू दिखती है तो वैल्यू में भी काम करते हैं।
ये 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 एक मिनट, एक मिनट, ये शब्द नया सुना है मैंने, अपॉर्चुनिस्टिक इन्वेस्टर, ये क्या है?
देखो तो India is a large country.
Hmm.
India में काफ़ी सेक्टर्स ऐसे हैं जो बहुत फास्ट ग्रोइंग है, जिसमें हाई ग्रोथ है।
हम्म।
आप वो सेक्टर्स को इग्नोर नहीं कर सकते हो। बट उसमें भी जैसे मैंने कहा, you know, if you are paying 50 P, तो that P has to be justified कि भाई फ्यूचर में इतना ग्रोथ आएगा। जैसे हमारा एक कॉल था जो स्पिरिट्स और बियर कंपनी पे था, जो अभी तक वर्कआउट
दोस्तों, देश के सबसे अच्छे, बड़े और सबसे भरोसेमंद ब्रोकर जीरोधा के साथ जुड़िए। यहाँ पर अकाउंट ओपन कराने के लिए आपको अपना पीओए यानी कि पावर ऑफ अटॉर्नी देने की कोई आवश्यकता नहीं है, जिसका उपयोग करके हाल ही में देश के एक बड़े ब्रोकर ने 2000 करोड़ का घोटाला किया। तो दोस्तों, अकाउंट ओपनिंग की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और लिंक पर क्लिक करके जीरोधा में अपना अकाउंट ओपन कराइए।
मिक्स्ड है, कोई कंपनी ने अच्छा किया है, कोई कंपनी फ्लैटिश रही है।
हम्म।
बट अगर आप देखोगे तो 20% वर्ल्ड का पॉपुलेशन बॉर्न आफ्टर 1 जनवरी 2000,
एक जनवरी 2000 के बाद,
वो 20% इंडियंस है और वो अभी वो इंडियन है और वो अभी बीस अठारह साल के अभी तक हुए भी नहीं है उसमें से 90% लोग।
अच्छा, हर पांचवा आदमी जो पैदा हो रहा है वो इंडियन है। हाँ। हम्म, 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 हम्म,
और सोशली अभी एक्सेप्टेबल है, आ, कोई मनी इसमें ऐसा पहले जैसा शौक नहीं लगता है।
हम्म। टेबू नहीं रहा।
हाँ, तो एक एक ट्रेंड है वो, उसमें स्टॉक्स आपको महंगे मिलेंगे, but you can justify with high growth.
हम्म, हम्म,
दूसरा क्या है, when You look at some mature sectors, उसमें वैल्यू भी मिल जाती है आपको। तो इंडिया में you have steel, you have banks which are very stable, आपके पास दूसरे you know pharma है which are stable. I would not say that they are value, but time to time उसमें वैल्यू क्रिएट हो जाता है। जैसे फार्मा है, 2005-6 में सब कंपनियां 35-40 पी पे चल रही थी क्योंकि ग्रोथ बहुत फास्ट थी।
हम्म।
फिर यूएस में थोड़ा स्लो डाउन आया, थोड़ा एफडीए का भी एक यू नो इंक्रीज्ड सर्वेलेंस हो गया, थोड़ा सा सेटबैक लगा। अब काफ़ी फार्मा कंपनी 15-16 पी में मिल रही है। तो you know from from a growth sector वो वैल्यू सेक्टर हो गए।
Right, valuation comfortable है। हम्म। हम्म।
तो आई थिंक इंडिया में वो वैल्यू भी मिलता है।
हम्म।
प्लस कभी कभी है ना, जैसे स्पेसिफिकली सिक्लिकल सेक्टर्स में बहुत ही ऊपर नीचे होती है, तो सडनली आपको पता चला कि स्टील कंपनियां चौथाई भाव में मिल रही है।
हम्म।
I am just giving an example.
हम्म।
तो आप जब भी पोर्टफोलियो क्रिएट करते हो, एक आपकी अगर व्यूज क्लियर हैं, थॉट प्रोसेस क्लियर है, तो आप बोलोगे ठीक है बॉस, ये सेक्टर आज इतना मरा हुआ है बट ये सर्वाइवर है, ये कंपनी 50 साल में सर्वाइव हुई है, इसका डेट इक्विटी रेशियो कंट्रोल में है, इसके कैश फ्लोज कंट्रोल में है।
हम्म। बंद नहीं हुई है, हम्म, चलेगी। हम्म।
आ, एक आपको बस जस्ट चाहिए कि साल दो साल में कभी भी ये सेक्टर में थोड़ा सा मूवमेंट आया तो आपका 3-4 गुना पैसा हो सकता है। तो when you create a portfolio, हम ये कोशिश करते हैं कि हम ग्रोथ भी देखें, जहाँ वैल्यू मिलता है वहाँ वैल्यू भी मिल जाता है, और कोई एक अपॉर्चुनिस्टिक काइंड ऑफ पाँच सात परसेंट की बेट भी मिल जाती है। तो उसके हिसाब से you are able to create some alpha.
आमतौर पर आपको एक स्पेशल इंसाइट होती है जो रिटेल इन्वेस्टर्स के मुकाबले में, क्योंकि आप कंपनी के मैनेजमेंट से बात करते हैं, बैलेंस शीट ज़्यादा अच्छे तरीके से पढ़ पाते हैं, तो क्या वैल्यू और ग्रोथ के साथ कुछ ऐसा ट्रिगर जिसे हम कहते हैं ना वो फंड मैनेजमेंट की भाषा में कि अल्फा जनरेट कैसे हो सकता है, यानी कि मार्केट के मुकाबले में वो स्टॉक ज़्यादा रिटर्न कैसे दे सकता है, वो आप कैसे ढूंढते हैं?
तो एक है ना, एक कंसेप्ट हम लोग जो देखते हैं ऑप्शन वैल्यू, कि भाई कंपनी का तो परफॉर्मेंस ठीक ठाक चल रहा है, जो नॉर्मल परफॉर्मेंस है उसके बेसिस पे कंपनी 12-15% ग्रो कर सकती है, बट दो या तीन चीज़ ऐसी है कि अगर वो हो गई तो कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी कैन जंप सिग्निफिकेंटली।
हम्म। हम्म।
जैसे फॉर एग्जांपल अभी कॉर्पोरेट बैंक देखें तो कॉर्पोरेट बैंक में द ट्रिगर इज कि भाई ये जो एनपीए प्रोविजन है वो रुक जाए या कम हो जाए, वही हुआ लास्ट एक दो साल में।
हम्म।
तो वो ऑप्शन वैल्यू था जिसके बेसिस पे कॉर्पोरेट बैंक्स करीब करीब सौ टका बढ़ गए दो साल में, if you look at private sector corporate banks. या फार्मा में है कि भाई ये बेस लेवल का प्रॉफिट तो ये है, बट ये एक प्रोडक्ट या दो प्रोडक्ट अप्रूव हो जाएं तो there can be a sudden jump, that is optionality.
hmm.
या मैं बोलूँगा एक्सचेंजेस है या ब्रोकिंग कंपनीज है या एसेट मैनेजमेंट कंपनीज है, उसमें एक बेस लेवल का तो ग्रोथ है ही, बट जो पेनिट्रेशन इंडिया में ये सब चीज़ों का है कंपेयर टू द वर्ल्ड, अगर वो थोड़ा सा भी पेनिट्रेशन बढ़ेगा तो there is huge option value, क्योंकि इनके कॉस्ट फिक्स हैं, तो एवरी एडिशनल रेवेन्यू सीधा प्रॉफिटेबिलिटी में जाता है।
हम्म। हम्म।
तो I think sometimes in some sectors ये optional optionability can give you very high returns.
हम्म। हम्म।
लेकिन एक चीज़ और बताएं कि जैसे आप फंड मैनेजर हैं तो खरीदने के साथ साथ कभी कभी बेचने का डिसीजन भी लेने पड़ते होंगे। एक तो मेरे जैसे कोई इन्वेस्टर आके कहे कि भाई मैं रिडम्पशन कर रहा हूँ और सुनील जी पैसे दीजिए, तब तो अलग बात है। लेकिन उसके अलावा कभी आपको लगता है कि बेचना कब है या कब बेचते हैं आप, वो वो, वो डिसीजन कैसे आता है?
आई थिंक मैं बोलूँगा कि बेचना is a more tougher decision than buying, क्योंकि बेचने में है ना दो चीज़ें हैं।
अच्छा।
एक तो कभी-कभी आप फ्रस्ट्रेट होके बेच देते हैं कि आपने कोई स्टॉक में है ना एक व्यू लिया और वो व्यू थोड़ा टाइम लग गया, हो सकता है टाइम लग सकता है, और we are in a competitive world कि हमारा return will be compared with someone else's return, investors भी थोड़े ऊपर नीचे हो जाते हैं, तो एक कभी फ्रस्ट्रेशन में बिक जाता है।
हम्म। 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 हम्म।
और मैंने देखा है जो फ्रस्ट्रेशन में बिकता है ना वो 99% गलत ही होता है।
और ये 99% हमारे इन्वेस्टर्स के साथ ही होता है, क्योंकि होता ही है कि लेने के बाद या तो नीचे जाएगा या वो रुला देगा कि चलता ही नहीं है मतलब।
<laughs> होता ही है। एक इंग्लिश में कहावत है, the stock does not know that you own it.
जी। <laughs> क्या ठीक बात है,
Stock को पता नहीं है कि आपने खरीदा है तो लेते ही कुछ बढ़ने वाला नहीं है। हो सकता है वो 5-7% नीचे भी जाएगा, थोड़ा टाइम भी निकालेगा, अगर लेते बढ़ गया तो आपका लक है वो, बट, uh, बाकी है।
नसीब है। हम्म।
दूसरा I think more importantly at least मेरे लाइफ में दो स्टॉक में जो मेरे से सबसे बड़ी गलती हुई है, that is selling early.
अच्छा, सेलिंग अर्ली।
Selling early.
अच्छा।
और मैंने काफ़ी पब्लिक फोरम में भी कहा है कि बजाज फाइनेंस और आयशर मोटर्स, अ, दोनों स्टॉक हमने बहुत ही कम मार्केट कैप में खरीदे थे।
हम्म।
उसमें खाली प्रॉब्लम क्या हो गया ना, हमारा पैसा बहुत जल्दी बन गया। <laughs> तो कभी-कभी ये जल्दी पैसा बनता है ना, तो बोलते हैं ना वो हाथ में खा जाती है, खुजली आती है, <laughs> आ रहा है ले लो।
<laughs> हाँ। हाँ हाँ भाई आ रहा है, ले लो।
तो बजाज फाइनेंस भी हमने 8-9% हमारे पास स्टेक था इन रिलायंस, हमने करीब 400 से 600-700 करोड़ के मार्केट कैप में खरीदा था और with in couple of years वो 2000 करोड़ का मार्केट कैप हो गया।
नो परसेंट, my God.
तो लगा यार बहुत बन गया पैसा। अ, और फिर क्या होता है ना, एक बार बिक जाता है ना, फिर वो, वो लिया नहीं जाता है।
फिर लिया नहीं जाता।
अ, और वही चीज़ आयशर मोटर में भी हुई थी 2008-9 में लेमन के बाद में हमें बहुत बड़ा ब्लॉक मिल गया था और जैसे मैंने कहा 3-4 महीने में ही वो स्टॉक में अच्छा रिटर्न बन गया <laughs> तो थोड़ा वो बिक गया।
हम्म। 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 हाँ।
तो आई थिंक अभी ये सीख लिया है कि बेचने में भी उतना ही आप एनालिसिस करो जितना खरीदने में, क्योंकि कभी-कभी है ना थोड़ा सा भी ऊपर नीचे होता है तो हम हिल जाते हैं।
अच्छा। हम्म।
जैसे बजट का मेरे को याद है, बजट में कुछ एक प्रोविज़न आया है जिसके वजह से इंश्योरेंस कंपनियां उस दिन बारह बारह पंद्रह पंद्रह परसेंट गिर गई।
हम्म, दस दस पंद्रह परसेंट गिर गए। जी।
अभी उस दिन अगर आप स्क्रीन के सामने बैठे होते तो आप घबरा जाते, बट अल्टीमेटली अगर आप सिक्लिकल, स्ट्रक्चरल अगर आप देखो इंडिया का प्ले, तो इंश्योरेंस बहुत ही अंडर पेनेट्रेटेड है। आज सब कंपनियों के भाव उसी लेवल पे आ गए।
हम्म। हम्म।
तो कभी-कभी है ना ये जो इंस्टिंक्टिवली बेचने का जो डिसीजन होता है ना वो थोड़ा गलत हो जाता है।
हम्म।
आपकी दोनों एग्जाम्पल से एक बात समझ में आई कि बेचने का डिसीजन सिर्फ इस वजह से नहीं लेना चाहिए कि ये स्टॉक बहुत बढ़ गया है।
और इस वजह से भी नहीं लेना चाहिए कि बढ़ नहीं रहा है।
हाँ।
अगर आपका फंडामेंटल पर्सपेक्टिव राइट है तो आपको पेशेंस रखना चाहिए, और अगर बहुत बढ़ गया है तो आपको अपनी ग्रीड को कंट्रोल करना चाहिए in terms of making short term gains.
हाँ। हम्म। हम्म। यहाँ अगर शॉर्ट टर्म में इतना बढ़ रहा है तो इसका मतलब हो सकता है स्टॉक की री रेटिंग हो जाए और बढ़े। अच्छा, एक चीज़ और है, जब आप स्टॉक्स खरीदते हैं आपको हमेशा, चाहे वो मार्केट हो चाहे दूसरे फंड्स हो, उससे बेहतर परफॉर्मेंस चाहिए। तो क्या आप स्टॉक खरीदते खरीदते वक्त हर वक्त ये देखते हैं कि इस स्टॉक में ऐसी एक्स्ट्रा एक चीज़ क्या होगी जो इस सेक्टर के दूसरे स्टॉक्स के मुकाबले में ज़्यादा बेहतर इस स्टॉक में, वो अगर देखते हैं तो वो क्या देखते हैं और कैसे देखते हैं, मैं ये जानना चाहता हूँ।
और देश के सबसे अच्छे, बड़े और सबसे भरोसेमंद ब्रोकर जीरोधा के साथ जुड़िए, जहां पर आपका ब्रोकरेज कुछ भी नहीं लगेगा। ब्रोकरेज लगेगा तो सिर्फ इंट्राडे ट्रेड में, वह भी सिर्फ बीस रुपये। अकाउंट ओपनिंग की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और लिंक पर क्लिक करके जीरोधा में अपना अकाउंट ओपन कराइए।
देखो, एनालिसिस बहुत टाइप से होती है, हमारे भी एनालिस्ट हैं, कंपनी से मिलते भी रहते हैं। अल्टीमेटली है ना, इसमें एक कॉल लेना पड़ता है।
हम्म।
देखो, कोई भी इन्वेस्टर स्टॉक खरीदता है रिसर्च करके, उसने सबने अपनी अपनी रिसर्च की हुई है। और मार्केट में जब भी ट्रेड होता है तो एक बायर एक सेलर है, तो बायर ने अपनी रिसर्च की है, सेलर ने अपनी रिसर्च की है, तो रिसर्च तो सब पूरा ही करते हैं।
राइट, करेक्ट।
अल्टीमेटली कॉल ये है कि आपका पर्सपेक्टिव क्या है in terms of quality of company, in terms of growth and in terms of sustainability of growth.
हम्म।
तो बहुत मिस्टेक करके 20-25 साल में बहुत ही एक्सपीरियंस, और एक्सपीरियंस नुकसान करके ही मिलता है, फ्री में एक्सपीरियंस नहीं मिलता है। <laughs> हमने एक फ्रेमवर्क बना लिया है, उसको हम मीट्स बोलते हैं कि मैनेजमेंट ठीक होना चाहिए, अर्निंग्स ग्रोथ होनी चाहिए, इवेंट्स और ट्रेंड्स में कोई सेटबैक नहीं हो जाए।
हम्म। हम्म।
क्योंकि आजकल क्या है, पहले वो बोलते हैं ना फिल इट, क्या है, fill it forget it shut it, 50 साल तक, आजकल नहीं कर सकते because trends are changing so dramatically.
हाँ। <laughs> हम्म। भूल नहीं सकते लेके।
अगर इलेक्ट्रिक व्हीकल आ गई तो ये सब इंजन बनाने वाली कंपनियां और कार्बोरेटर बनाने वाली कंपनियां सब बंद हो जाएगी।
हम्म।
तो you have to be aware of that.
हम्म।
Newspaper आप देख लीजिए, न्यूज़पेपर के स्टॉक, फिर टाइमिंग, आप मार्केट टाइम नहीं कर सकते हो, बट कंपनीज में अगर आप पेशेंस रखो ना, कुछ ना कुछ न्यूज़ आती है जिसकी वजह से आपको ऊपर नीचे करके है ना अपने भाव में शेयर मिल जाते हैं।
हम्म। हम्म।
जैसे अगर आपने इंश्योरेंस मिस कर दिया था तो बजट में आपको 10-10% सब नीचे मिल गए, या कोई यूएसएफडीए का इशू आ गया, दिवीज था फॉर एग्जांपल, 600 रुपया हो गया था, आज 2100 हो गया 3 साल के अंदर अंदर।
हम्म। मिल गया उस दिन। हम्म। हम्म। राइट। हम्म। हम्म।
और लास्ट है स्ट्रक्चर, जो स्ट्रक्चरल स्टॉक्स है, जहाँ पे सेक्टर्स है, जहाँ पे ग्रोथ आपका 15-20% आपको लगता है कि 5-10 साल तक हो सकता है, वो आपको सस्ते में नहीं मिलेंगे, वो महंगे ही मिलेंगे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो एक ये फ्रेमवर्क बना लिया है, आई थिंक वो फ्रेमवर्क पे चलते हैं तो हो सकता है कि 10 में से हम 9 मिस्टेक अवॉइड कर सकें।
हम्म। हम्म। हम्म।
बाकी देखो थोड़ा लक, थोड़ा events will also play a big role. आपने कर लिया और आप अनफॉर्चुनेट रहे और आपको पता चला कि नहीं ये प्रोडक्ट ही बैन हो गया या ये फैसिलिटी फार्मा में में कोई प्रॉब्लम हो गया दो तीन साल तक, थोड़ा लक भी प्ले करता है। बट बाय एंड लार्ज अगर आपने पैरामीटर सेट कर लिए तो you are in in good shape.
तो आप जब है ना, कहते हैं ना कि वो भर भर के स्टॉक खरीदना कि मैं जितना पैसा सब ले लूँ, ये कब डिसाइड करते हैं? जब मार्केट ख़राब होता है तब, या जब आपका पसंद का स्टॉक ख़राब होता है तब?
नहीं, market no one can say for sure कि ये राइट टाइम है। तो फ़र्क पड़ता है, कभी you know opportunity मिल जाती है। जैसे मेरे को याद है 2018 में जस्ट आफ्टर ILFS हुआ तो बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिली अक्टूबर में सबको शेयर खरीदने को। अभी दो तीन महीने पहले markets were really really weak, you know, but वो अपॉर्चुनिटी आप कब एक्सप्लॉइट कर सकते हो? If you are a trader. Ultimately अगर आपने आपका एक लिस्ट बना रखी कि मुझे ये स्टॉक पसंद है, चलो ठीक है, I will wait for my price और I will buy now. अगर पाँच सात परसेंट का रिएक्शन एक्सपेक्टेड है तो आप अभी खरीदो या पाँच सात परसेंट बाद खरीदो, कुछ फर्क नहीं पड़ता है if your holding period is three four years. But ultimately you have to invest, one when you have funds to invest and second is when you are pretty confident कि भाई कोई बड़ा क्रैश नहीं दिखता है उसमें। तो आई थिंक टाइमिंग से मैंने देखा है ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है।
हम्म, तो आखिर में सुनील जी, आपकी तरफ से गुरु मंत्र हमारे सारे वो इन्वेस्टर्स जो व्यूअर्स जो आमतौर पर रिटेल इन्वेस्टर्स हैं, बाज़ार से कैसे अपनी वेल्थ बनाएं?
देखो, बहुत क्लियर है कि विनर्स को मत बेचिए और लूजर्स को मत रखिए। एक एक कमेंट है बहुत ही अच्छे एनालिस्ट मनी फंड मैनेजर का, उन्होंने कहा है कि भाई selling your winners and holding on to your losers is like cutting your roses and watering your weeds. तो रिटेल इन्वेस्टर्स के भी वही कहूँगा कि जस्ट बिकॉज स्टॉक का भाव बढ़ गया आप बेच दोगे और भाव घट गया है तो आप बोलोगे नहीं मैं लॉस में नहीं बेचूंगा, that is full of risk. दूसरा, अगर आप ऑप्टिमिस्टिक हो और कॉन्फिडेंट हो, जो हम हैं, हमें लगता है भाई इंडिया पाँच ट्रिलियन सात ट्रिलियन आगे पीछे हो ही जाएगा, थोड़े बहुत <laughs> स्पीड ब्रेकर्स आएंगे, बट अगर आप ये व्यू रखते हो तो आपका इक्विटी में हंड्रेड परसेंट पैसा बनेगा। थोड़ा उसको समय दीजिए,
थोड़ा सोच समझकर थोड़े अच्छे स्टॉक्स का पोर्टफोलियो बनाएं और भरोसे वाले स्टॉक्स में बने रहें। मजबूत क्वालिटी के शेयरों के साथ छेड़छाड़ न करें और कमज़ोर क्वालिटी वाले शेयरों को बहुत लंबे समय तक पोर्टफोलियो में न रखें। ये सीख मिली है आज आपको इक्विटी गुरुकुल में सुनील सिंघानिया साहब की तरफ से। सुनील जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे लिए वक्त निकालने के लिए, धन्यवाद।
Thank you ji, thank you, धन्यवाद।
देश के सबसे अच्छे, बड़े और सबसे भरोसेमंद ब्रोकर जीरोधा के साथ जुड़िए। तो दोस्तों, अकाउंट ओपनिंग की लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाइए और लिंक पर क्लिक करके जीरोधा में अपना अकाउंट ओपन कराइए।